हलो दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले हैं चुपा काबरा के बारे में तो चली शुरू कते हैं अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और कर्मेंट कीजिए शेयर करना मत मार्च 1995 इस दिन को चुपा काबरा ने अपना फर्स्ट हंट किया था जो की 150 से भी ज़्यादा गाय और बक्रियों को इसने मार दिया था और इसके बाद से ही चुपा काबरा का आतंग फैल गया और चुपा काबरा एक की बाद एक हंट करता गया अगर हम लोग इसकी है उसके शरीर में एक भी बाल नहीं है और इसके पीट में कुछ काटे हैं इसके आखे लाल है और इसके मुह में बहुत सारे बड़े बड़े दात हैं और हाली में ऐसे केसे भी सामने आये हैं कि इंडिया के मनीपूर में चुपा काबरा को देखा गया है दोस्तों चुपा कि उल्टे त्रीकोन में बनाए होते हैं बहुत जन बोलता है चुपकाबरा एक एलियन है और बहुत जन बोलता है कि चुपकाबरा का जनम कुछ साइंटिस्ट के म्यूटेंट के प्रोजेक्ट में फेलियर के वज़े से हुआ था चुपकाबरा भेर, बकडी, गाय, खरगोश, मुर्गी और अन्या बहुत सारे जीवों को हंट करता था और कुछी दिनों के बाद चुपकाबरा का आतंग दूसरे देशों तक भी चला गया था चुपकाबरा अटेक होने का केसिस बर रहे थे। चुपकाबरा जब थोड़ा से फेमस हो गया तब ये बहुत सारे पालतू जानवर जैसे इन लोगों को भी मानने लग गया और बहुत सारे लोगों को इसी का डर हो गया कि ये जब सभी को मार सकता है तो ये तो हमें भी मार सकता है इसलिए सभी अपने साथ कुछ ना कुछ हत्यार लेके घूमते थे ताकि उनके साथ कोई हाथसा ना हो जाए पिलिस कैनियन नाम की एक औरत ने जो एक चुपा काबरा का लाश पाया उन्होंने इस राश को सम्हाल करक दिया था ताकि बाद में विग्यानिक इसके उपर रिसर्च कर सके जब विग्यानिकों ने इसका डियने टेस्ट किया तब इन लोग को पता चला कि ये डियने एक डॉक के डियने से मिल खाता है इस DNA का नाम केनाइन है और केनाइन ज्यादा तर भेडिये लोमरी कुत्ते ऐसे प्राणियों के अंदर पाया जाता है जिनका शिकार करने का तरीका जस्ट उल्टा है चुपाकावरा के शिकार करने के तरीके से कुत्ते भेडिये ये सब शिकार करते हैं बट चुपाकावरा ज्यादा तर खून के लिए शिकार करता है गाइस आजके लिना काफी होगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए शेयर करिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए मैं भूलता और एक नए वीडियो के साथ तब तब के लिए अलिए अजय दो